आप एक WhatsApp यूज़र हैं और WhatsApp पर दूसरों के स्टेटस देखते हैं और WhatsApp पर स्टेटस लगाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको WhatsApp Status की चार न्यू सेटिंग के बारे में बताऊंगा। अगर आज आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हैं और स्टेटस की चार न्यू सेटिंग को सीख लेते हैं तो आप WhatsApp Status की दुनिया में धमाल मचा सकते हैं। बात करते हैं पहली सेटिंग की। सबसे पहले आपने दोस्तों प्ले स्टोर में जाना है और अपने WhatsApp को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपने इसको ओपन करना है, WhatsApp को ओपन करना है, स्टेटस वाले सेक्शन में आना है, पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको किसी यूट्यूब वीडियो के लिंक को पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर यूट्यूब वीडियो का पूरा थंबनेल यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। पहले ये सेटिंग WhatsApp में नहीं थी, ये फीचर पहले WhatsApp में नहीं था। सिर्फ दोस्तों यहाँ पर यूआरएल दिखाई देता था, जो यहाँ पर ये वाला है। जो भी बंदा स्टेटस देखता था तो उसको पता नहीं चलता था कि वीडियो किस टॉपिक पर है। लेकिन अब आप WhatsApp Status पर कोई भी वीडियो का लिंक डालते हैं तो दोस्तों पूरा का पूरा थंबनेल यहाँ पर दिखाई देगा और कोई बंदा अगर आपके स्टेटस को देखेगा तो उसको भी पूरा का पूरा थंबनेल दिखाई देगा, जिससे उसको पता भी चलेगा कि, कि आपने कौन सा वीडियो लगाया है स्टेटस पर। हो सकता है WhatsApp में अभी आपको ये फीचर ना मिला हो, आने वाले दिनों में दोस्तों सभी WhatsApp यूज़र को ये फीचर मिलने वाला है। बात करते हैं दूसरी सेटिंग की। आपको WhatsApp को ओपन करना है, स्टेटस वाले ऑप्शन में आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए आप किसी का स्टेटस देख रहे हैं, आपको किसी का स्टेटस पसंद आया, उस पर आपको कोई रिएक्शन देना है, तो दोस्तों आपको डिफ़ॉल्ट इमोजी में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको रिप्ले बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको WhatsApp का न्यू फीचर देखने को मिल जाएगा, स्टेटस रिएक्शन इमोजी। आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी का भी स्टेटस देख रहे हैं, चाहे वो फ़ोटो हो या फिर वीडियो हो, आपको उस पर रिएक्शन देना है। आप यहाँ पर सिंगल टैप में किसी को भी रिएक्शन दे सकते हैं, कोई भी इमोजी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप रिएक्शन देंगे सामने वाले को नोटिफिकेशन भी चला जाएगा। सामने वाला जब WhatsApp को ओपन करेगा और चैट वाले सेक्शन में आएगा तो जिसको भी आपने रिएक्शन दिया है उसके सामने स्टेटस पर रिएक्शन के सामने इमोजी के साइड में एक राउंड आइकॉन भी दिखाई देगा, जिससे सामने वाले को पता चल जाएगा कि आपने उसके स्टेटस पर रिएक्शन दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही कमाल की सेटिंग आ चुकी है WhatsApp में। यहाँ पर दोस्तों आपको फिलहाल आठ ही इमोजी देखने को मिलेंगी। आने वाले दिनों में WhatsApp इसे कस्टमाइज कर देगा, तो यहाँ पर आपको WhatsApp की डिफॉल्ट इमोजी भी देखने को मिल जाएगी। सेटिंग अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को अभी के अभी लाइक कर देना। ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन को भी दबा दो। बात करते हैं नंबर तीन वाली सेटिंग की। नंबर तीन वाली सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप WhatsApp Status पर कोई भी फोटो या वीडियो लगाते हैं, जैसा कि एक फोटो मैंने ले लिया, अब इस फोटो में जो जींस है इसका बाय लिंक मुझे कैप्शन में ऐड करना है, तो ऐसा मैं कर सकता हूं क्योंकि दोस्तों WhatsApp में अब न्यू फीचर आ चुका है। WhatsApp Status पर कोई भी वीडियो या फिर फोटो लगाते हैं और कैप्शन में आप यूआरएल डाल देते हैं तो दोस्तों वो क्लिकेबल होगा। आप भी WhatsApp Status पर कोई भी प्रोडक्ट का, वीडियो का या फिर फोटो लगाते हैं और आप बाय लिंक देना चाहते हैं तो आप कैप्शन में दे सकते हैं। कोई भी बंदा आपके स्टेटस को देखेगा, उसको आपका प्रोडक्ट पसंद आता है, वो बाय लिंक पर क्लिक करेगा, सीधा आपकी वेबसाइट पर चला जाएगा। इसी तरह से अब आप YouTube video, Facebook video, Instagram किसी भी वीडियो का यूआरएल डाल सकते हैं। सामने वाला जैसे ही लिंक पर क्लिक करेगा तो वीडियो ओपन हो जाएगा। है ना दोस्तों यूजफुल सेटिंग। तो अगर आपने इस वीडियो पर अभी तक कमेंट नहीं किया तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाओ और नाइस वीडियो लिख डालो। एक कमेंट जरूर कर देना अपने भाई के लिए। अब बात करते हैं आखिरी सेटिंग की। मान लीजिए आप किसी फ्रेंड का स्टेटस देख रहे हैं, स्टेटस देखते देखते आपने देखा कि उसने डीपी को चेंज किया है और आप डीपी देखना चाहते हैं तो आपको बैक आकर सेटिंग में जाकर डीपी देखने की ज़रूरत नहीं है। स्टेटस देखते हुए आप उसकी प्रोफाइल पर तो क्लिक करेंगे तो सीधा आप उसकी डीपी को देख सकते हैं और उसकी प्रोफाइल पर चले जाएंगे और यहाँ से आप उसकी डीपी देख सकते हैं। डीपी देखने के लिए आप व्यू फोटो पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप उसकी डीपी देख सकते हैं। ये शॉर्टकट तरीका पहले WhatsApp में नहीं था, अब WhatsApp में न्यू फीचर आ चुका है। आप स्टेटस देखते हुए किसी की डीपी देखना चाहते हैं तो डीपी पर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप स्टेटस देखते ही तो आपने सीधा डीपी पर क्लिक करना है, सीधा उसकी प्रोफाइल पर चले जाएंगे। यहाँ से आप आसानी से डीपी देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी WhatsApp Status के चार न्यू फीचर, चार New Update, चार न्यू सेटिंग। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को अभी शेयर कर दो WhatsApp पर, फेसबुक पर। ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।